दूसरा तवारीख पच्चीसमा बाब अमसिया पच्चीस बरस का था जब वो सल्तनत करने लगा और उसने उन्तीस बरस यरुशलम में सल्तनत की। उसकी माँ का नाम यहु अद्दान था जो यरुशलम की थी और उसने वही किया जो खुदावन की नजर में ठीक है पर कामिल दिल से नहीं और जब वो सल्तनत पर जम गया तो उसने अपने उन मुलाजमों को जिन होने उसके बाप बादशा को मार डाला था कतल किया पर उनकी उलाद को जान से नहीं मारा बलके उसी के मताबक किया जो मुसा की किताब तोरैत में लिखा है जैसा खुदावन ने फरमाया के बेटों के बदले बाप दादा ना मारे जाएं और ना बाप दादा के बदले बेटे मारे जाएं बलके हर आदमी अपने ही गुना के ये मारा जाए इसके सिवा अमसिया ने यहूदा को इकठा किया और उनको उनके आबाई खांदानों के मुआफिक तमाम मुलक यहूदा और बिन्यमीन में हजार हजार के सरदारों और सो सो के सरदारों के नीचे ठहराया और उन में से जिनकी उमर बीस वरस या उससे उपर थी उनको शुमार किया और उनको तीन लाख चुने हुए मर्द पाया जो जंग में जाने के काविल और बर्ची और ढाल से काम ले सकते थे और उसने सौकंतार चांदी दे कर इसराइल में से एक लाख जबरदस्त सूर्मा नौकर रखे लेकिन एक मर्द खुदा ने उसके पास आकर कहा एबादशा इसराइल की फौज तेरे साथ जाने ना पाए क्यूंके खुदावंद इसराइल यनी सब बनी इफराइम के साथ नहीं है पर अगर तू जाना ही चाहता है तो जा और लड़ाई के लिए मजबूत हो खुदा तुझे दुश्मनों के आगे गिराएगा क्यूंके खुदा में संभालने और गिराने की ताकत है अमसिया ने उस मर्द खुदा से कहा लेकिन सौ कंतारों के लिए जो मैंने इसराइल के लशकर को दिये हम क्या करें उस मर्द खुदा ने जवाब दिया खुदावन तुझे इससे बहुत ज्यादा दे सकता है तब एमसिया ने उस लशकर को जो इफ्राइम में से उसके पास आया था जुदा किया ताके वो फिर अपने घर जाएं इस सबब से उनका गुस्सा यहूदा पर बहुत बढ़का और वो नहायत गुस्सा में घर को लोटे और एमसिया ने हौसला बांधा और अपने लोगों को लेकर वादिये शोर को गया और बनी शेयर में से दस हजार को मार दिया और दस हजार को बनी यहूदा जीता पकड़ कर ले गए और उनको एक चटान की चोटी पर पहुँचाया और उस चटान की चोटी पर से उनको नीचे गिरा दिया ऐसा कि सब के सब टुकड़े टुकड़े हो गए पर उस लशकर के लोग जिनको अमसिया ने लोटा दिया था उसके साथ जंग में ना जाएं सामरिया से बैटे होरोन तक यहूदा के शेहरों पर तूट पड़े और उन में से तीन हजार जवानों को मार डाला और बहुत सी लोट ले गए जब अमसिया अदूमियों के केताल से लोटा तो बनी शेयर के देवताओं को लेता आया और उनको नसब किया ताके वो उसके माबूद हों और उनके आगे सिजदा किया और उनके आगे बखोर जलाया इसलिए खुदावन का गजब अमसिया पर भड़का और उसने एक नभी को उसके पास भेजा जिसने उससे कहा तू उन लोगों के देवताओं का तालिब क्यूं हुआ जिन्होंने अपने ही लोगों को तिरे हाथ से ना चुड़ाया वो उससे बातें कर ही रहा था कि उसने उससे कहा कि क्या हमने तुझे बातशा का मुशीर बनाया है चुप रहे तु क्यूं मार खाए तब वो नभी ये कहकर चुप हो गया कि मैं जानता हूं कि खुदा का इरादा ये है कि तुझे हलाक करे इसलिए कि तुने ये किया है और मेरी मश्वरत नहीं मानी तब यहूदा के बादशा अमसिया ने मश्वरा करके इसराईल के बादशा यूास बिन यूाखर बिन याहू के पास कहला भेजा कि जरा आ तो हम एक दूसरे का मुकाबला करें सो इसराईल के बादशा यूास ने यहूदा के बादशा अमसिया को कहला भेजा कि लबनान के उंट कटारे ने लबनान के दियोदार को पैगाम भेजा कि आपनी बेटी मेरे बेटे को ब्यादे इतने में एक जंगली दरिंदा जो लबनान में रहता था गुजरा और उसने उंट कटारे को रौंद डाला तू कहता है देख मैंने अदूमियों को मारा सो तेरे दिल में घुमंड समाया है के फखर करे गर ही में बैठा रहे तू क्यूं आपने नुकसान के लिए दस्त अंदाजी करता है के तू भी गिरे और तेरे साथ यहुदा भी लेकिन अमसिया ना माना क्यूंके ये खुदावन की तरफ से था के वो उनको उनके दुश्मनों के हाथ में कर दे इसलिए के वो अदूमियों के माबूदों के तालिब हुए थे सो इस्राइल का बाद्शा युआस चड़ाया और वो और शाह यहुदा अमसिया यहुदा के बैते शम्मस में एक दूसरे के मुकाबिल हुए और यहुदा ने इस्राइल के मुकाबला में शिकस्त खाई और उन में से हर एक अपने डेड़े को भागा और शाह इस्राइल युआस ने शाह यहुदा अमसिया बिन युआस बिन यहुआखस को बैते शम्मस में पकड़ लिया और उसे यरुशलिम में लाया और यरुशलिम की दिवार इफ्राइम के फाटक से कोने के फाटक तक चार सो हाथ ढा दी और सारे सोने और चांदी और सब बरतनों को जो अबैद अदूम के पास खुदा के घर में मिले और शाही महल के खजानों और कफीलों को भी लेकर सामरिया को लोटा और शाह यहूदा अमसिया बिन युवास शाह इसराइल युवास बिन युवाखस के मरने के बाद पंद्रा बरस जीता रहा और अमसिया के बाकी काम शुरू से आखिर तक क्या वो यहूदा और इसराइल के बादशाहों की किताब में कलम बंद नहीं हैं और जब अमसिया खुदावन की पैरवी से फिरा तब ही से यरुशलिम के लोगों ने उसके खिलाफ साज़श की तो वो लेकस को भाग गया पर उन्होंने लेकस में उसके पीछे लोग भेज कर उसे वहां कतल किया और वो उसे घोडों पर ले आए और यहूदा के शहर में उसके बाब दादा के साथ उसे दफन किया